हमारे साथ इस वक्त मौझूद है लारी कार्डियोलोजी के डॉक्टर अपिस एक सिंग इस बड़ती है हार्ट के पेशन्स बढ़ने शुरू हो जाते हैं उसका एक मूल रीजन या में कारण है कि हम लोगे से जो बॉडिय में नसे होती है नसें इसपेशली है की जो कॉर्णियास और लाशा इसे हम लोग वेस सब्गर्ण के बढ़ने बादियां हु जिस वह से बलड़ पास सौ सदेशơi तो पेशिंट डेली हाइट अटैक के और बट पिशर से बढदने वाले पेशिंट्स प्लस हार्ट फैलेव के पेशिंट्स आ रहे हैं और और अल्मॉस्स फार्टीस इसकाथे बिभीर ओडि तेकनिकल सवेश्व हमेशा से मौजूद है और एमनसरी टीम हमेशा रहती है जैसे ही patient heart attack आता है तो उनको जो primary care होता हो दिया जाता है और साथ में अगर patient window period के अंदर आता है तो हमाएं पास thrombosis plus angioplasty की भी बास्ता है जिसे हम लोग primary angioplasty कहते हैं heart attack के patient जो especially 6-12 गंड़े गंदर आ जाते हैं chest pain के बार तो ऐसे patients में हम लोग के पास primary angioplasty की भी सोविदा है और कभी-कभी अगर उसके बाद आते हैं patient तो thrombosis जिसे हम लोग जो नसों में जो थक्का जम जाता है जिसके वह से heart attack पड़ता है उसको गलाने की भी जो दवाईयां regular rup से लेते रहें ठंट से बचके रहें और doctor से परामश लेते रहें सर क्या वज़े है कि मतलब कि जो जाड़े का महिना है नौंबर से लेकर और जनुरी चल रहा है पेसेंट लगातार बढ़ रहा है तो क्या माने सर कि किस वज़े से दो-3 चीज़े हैं इसमें मैं कहाना च जाडों में blood sugar हमेशा आपको बढ़ा मिलेगा, गर्मियों में दवाएं कम करने पड़ती हैं, गर्मियों में पसीने जाद आता है पसीनों से आपके स्वरी से sodium का loss होता है तो blood pressure अपने पयम पाँ मशनी है, जाडों में हमेशा blood pressure बढ़ता है, blood pressure बढ़ना heart attack हम प्लस stroke को जि में हम लोग कहते हैं जिनको COPD है व्रॉंक्यलस तुमाई है यह भी ठंड के एक्स्वोजर से बढ़ता है तो और ओल सांस फूलने वाली तकलीफ जिसको बले लंग से हो बले हार्ट डिजीज से हो वो बढ़ जाती है क्या उम्र है मतलब कि आप देख रहोंगे कि लगाता है किस उम्र के ज़्यादा मरी जा रहा है वैसे तो हार्ट अटेक के लिए उम्र को तैय करना मुश्किल हो गया है क्यों कि हम लोग के लिए तीस साल तक के लोगों को भी हार्ट अटेक हो रहा बट यह जो ठंड से कोल्ड इंड्यूस हाई परटेंशन और हार्ट डिजीज है इस्पेशली ओल्ड एज में ज़्यादा कॉमन है क्योंकि ओल्ड एज में हम लोग के पास इस्पेशली आफटर सिक्स्टी यह थर्मोजेनेसिस जिसे हम कहते हैं कि बॉड़ी में गर्मी प्रोड्यूस करने की श अगर वादा अटेक करता है सर्क तो मतलब की जिस तरीके से मरी जा रहे हैं तो क्या बचाओ कर सकते हैं अगर उम्र दराज लोगों के लिए हैं तो क्या मतलब क्या करें और अपने आपको बचा के रखें गरम कपड़े पहने लेयर्स में पहने ठंड के एक्सपोजर से करें अदर्वाइस को इसकिप भी कर सकते हैं अपनी जो रगलर दवाएं ब्लड परिशर डायवटीज की खाते हैं या किसी और भी चीज की लंग्स के लिए से इनेलिस लेते हैं वह एकदम रगलर रखें एक्सपोजर से बचें और जो अपनी दवाएं हैं नियमे दुरू कि पहुच पा रहे हैं तो उनको क्या करना चीज प्राइमरी स्टेज में ये किस चीज का सेवन करें जो बचाव कर सके हास्पितल पहुंचने तक मतलब कि इलाज देखें जो पहला लक्षन होता है हार्ट एटैक का सीने में दरद साथ में पसीन आना बहुत उलिजन घबरा मोहिया की जाती है, especially जिसे हम लोग anti-plated कहते हैं, जो थक्का गोलने की दवाएं हैं, aspirin है, clopidrogal है, और बाकी दवाएं, जो basic दवाएं हैं, वहाँ से मोहिया हो जाती है, उसके बाद से हम लोग का center, मतलब जितने भी जो tertiary care centers हैं, जैना medical कॉलेज़ हैं अब उत्तर प्रदेश में कई सारे में कॉलेज हो चुके हैं तो नियमेत रूप से आप अगर अगर अभी ऐसा हो तो प्रामरी हल सेंटर तक पहुंचे वहां से रहती हैं जहां पे आपको समुचित हर्ट डैक के ट्रीट्मेंट की सुझदाएं मिल सके अमूमन अगर हम देखें तो 300-400 पेशेंट डेली आ रहे हैं हम लोगे पास ओपेडी हो जाना आप लोग साढ़े 500-600 पेशेंट्स देख रहे हैं नौर्मल दिनों में सिर्क कितने आते थे लग बैचे गर्मियों में एमेजनसी पेशेंट्स कम हो जाते हैं फॉल आप पेशेंट्स ह अब हम लोग की वैस्ता पूरी रहती है हमेशा ही कोई भी पेशेंट्स रहता हम लग वेल एक्यूप्ट के जिए हम्यों काडियालजी डिपार्ट्मन वेल एक्यूप्ट है हर्च तरीके के में सिसको डील करने के लिए हमेशा हम दुख तया रहते हैं यह थे डॉक्तर अब सिक जिन्होंने बताया एन्बिटी ऑनलाइन के लिए आभाय सिंग की रिपोर्ट